राविया है यूपी से उनका रूप कर लेते हैं, जी राविया कैसी य inac Siri आप बताएं क्याइज सवाल है आपका हकीन साहाब से गजी अस्लाम वालेकुम जी वालेकुम अस्लाम वाली असलाम मेरे वाले सापको जोइंट में तेन रहता है और उन्होंने कैप्सूल्स खाए हैं तीन महीं में लेकिन उनको मुकमल आराम नहीं पहुंचा है तो मैं जानना चाहती हूँ कोई और दवाई हुने के लिए ठीक है देखिए मुकमल आराम नहीं है तो यानि आराम है अच्छा यूनानी से आप आप बहुत जल्दी आराम की उमीद ना रखें ये और बाते किसी को बहुत जल्दी आराम आ जाता है लेकिन हम सब को कहते हैं कि दो चार महीने किसी को छे महीने भी लग सकते हैं यूनानी नहीं अगर फाइडा शूरू कर दिया तो आपको मुकमल फाइडा हो जाएगा कि अगर उन्हें दो महीने खाया और को पचास परसेंट फाइदा है तो फिर दो महीने और लगातार दीजे और उपर वाले से मदद भी मांगिए क्योंकि ये दवाएं उसकी इजादस से असर करती हैं और आप जादा फिकर ना करें यही दवाएं फाइदा करेंगी और इसे तेज दवाएं भी आप ले सकते हैं हमारे डॉक्टर से जिनसे आप दवाएं ले रहे हैं उनसे बात करिए और उसी दवा की प्रोटेंसी भी बढ़ा सकते हैं लेकिन आपके वालित को फाइदा होना मुम्किन है तो सबर रखिये और जिस तरह से आपने दवाएं लिए है आगे भी आप continue रखिये और जैसे कि हाकीम साब ने बताए कि फाइदा होना इहां पर मुनासिब है एंपी से कॉलर है शानास उनसे भी बात कर लेते हैं जी शानास बताएं आप क्या पूछना चाहती है हाकीम साब से Assalamualaikum- Mazəlizalaam प्लeक और नेरी अम्मी आ है उनके घुटने में बहुत रहता है है और उनका पीपी बहुत आई हाई रहता है तो उसके लिए कृट उम्र किदी है उनके? शेनास उम्र बताएं byłe इसी एक चाहिए अधिर कि भीपी तो आप तो उनको ज्यदा ने कर दिती कभी आप कुछ ऐसी हरकत करते हैं कि उनका बीपी हाई हो जाता हो अगर आप कर रही ही तो आप बाज आ जाए और को बीमारी है तो पिर चार पांच लहसन सुबा चार पांच लहसन के पीश शाम को चबा के खिलाई हैं उन्हें निवालों के साथ और जूड़ों का दर्द में तो हम बहुत कामियाब हैं आप उनकी रिपोर्ट भी हमसे शेयर कर सकते हैं घरेल नुस्के से भी इलाज कर सकते हैं और बाकाइदत दवा भी ले सकते हैं घरेली नुस्के में आप देखिए गौन सिया और सौफ धनिया तीन चीजे लीजे बारिक पाउडर बनाएए और एक गिराम सुबा शाम अपने वालदा को दीजे पानी से दूस से जूस से सबर करें पांच साथ दिन बाद फाइदा होता है कम असकम और किसी किसी का तो और ज्यादा बढ़ जाता है दो चार दिन के लिए तो अगर युनानी इलाज नहीं किया तो समझ लीजे लेकिन एक महीने में अच्छा रिजल्ट आपके सामने आता है और अगर ऐसा हो तो फिर आप इतनी उद्दत इलाज करना हो उसे म कंबल कर लें आपकी वालदा को फाइदा मूँ किन है इस सलावल पॉलीकुम् जी बताई उनस क्या दिक्कत है? दिक्कत यह एग हमारे फाधर जो है जिनकी एग जो है कि फाई यह था उनकी जो खाथी है वो खाथी फीक नहीं हो रही है हमने खालो पर शिकलाज भी कर लिया काफी उनके लिए बताईए आपको युनानी नस्का हो जो बहले चाहे जो महिने बाद आराम करें इससा आराम हो जाए जो दिखें इसके लिए माजून आर केर ले सकते हैं माजून आर केर फाइदा तो करेगी दो चार छे दिन बाद लेकिन वो खासी को जड़ से निकालेगी और घरेली तोर पर आप उनको सपिस्तान का एक चम्मच लें ये फल है एक सुका मिलता है और पानी में उबाल के रोज़ाना पिलाया करें आपके घर में जो पीपले हैं वो चोटा सा चने की बराबर ऐसे तोड़ के उन्हें तीजे चबा के खालिया करें दिन में दो मरतबा इससे भी खासी रुकना ममकिन है सना दिली से हैं जी सना कैसी हैं आप जी अलहाग शकर बढ़िया आप बताईए आप ठीक है जी बताएं आपका क्या सवाल है जी मुझे हकीम साब से बात करनी थी मुझे ये पूछना था कि मेरी अम्मी है वो 60 की हैं और उनकी ना बैक में बहुत पेनें और नेक में भी बहुत पेनें उनकी गर्दन में और रात को नीम भी बहुत आती नहीं बिलकुल तो इसके लिए मुझे जी सही है मतलब हानी ठीक है बस जादा नहीं है नॉर्मल है चना आप कहा रहते हैं? मैं वजीरबाद में डैली है ठीक है और गर्दन में ना उनके सूजन आ जाती है पीछे की साइड हकीम साब मैं समझ गया देखो उनको प्राबलम है सर्वाइकल की और साइटिका की सर्वाइकल कहते हैं यहां जो हमारे डिस्क अपनी जगा से जुबिश करते हैं इसकी वज़े से दर्द, सूजन, चक्कर दर्द भी होता है, चक्कर भी आते है, सूजन भी होती है और बहुत तकलीफ और परिशानी होती है तो इसके लिए एक्सरसाइज करें और जो उनकी कमर में दर्द है उसके लिए भी कुछ हिदायत और गरिरन उसका हिदायत यह है कि देखिए, यह ऐसे उनको रोजाना करते रहें जितना भी उनमें हिम्मत हो, यह एक्सरसाइज करते रहें और उनको बैट पर ऐसे लिटा दीजे जिस तरफ पैर रखते हैं उस तरफ सर करा दीजे उनका और सर का हिस्सा नीचे लिटा दीजे, बाकि उनको ऐसे बैट पर लिटा दीजे ऐसा वो लिटेंगे तो बहुत अच्छा लगएगा, बहुत सुकून मिलेगा और वो यहां पर सूजन सी हो जाती है, वो भी ठीक हो जाएगी वो इस तरफ मोटा सा हो जाता है, वहां पर मालिच भी करा सकते हैं आप खुद कर सकते हैं अपने वालिदा की अच्छा एक दवा मैं बता रहा हूँ अलसी, जो आपके किचन में हैं 1.500 ग्राम, 1.500 ग्राम गॉंड सिया, काफी महिंगा गॉंड है और बहुत कड़वा गॉंड है, बहुत नकली मिलता है यह देख के लिए ना इसका दोनों को हम वजन लेकर पाउडर बनाएं एक ग्राम सुबा एक ग्राम शाम खिलाएं और अगर एक महिने में ठीक भी हो जाएं तो तीन महिने खिलाएं अपनी वाल्दा को मुझे अमीदे इनकी तमाम तकलीफ हैं ठीक होना मुम्किन है शबनाम है दूसरी कॉला हमारे साथ यूपी से उनसे बात करते हैं शबनाम आपको क्या दिकत क्या परिशानी आ रही है जी मेरा ब्लेट पेशर बहुत रहे है जी ब्लेट पेशर हाई है जी बताएं यह काफी है ब्लेट पेशर आपकी उमर क्या है शबनाम चाने चाहिती साल इस उमर में यह प्रेट पेशर अच्छा नहीं अच्छा वंक्ते तवर पर तो आप रोज़ाना दो चम्मच तीन चम्मच लोकी का जूस पिया करिए यह फॉरी तोर पर ब्रेट पिशर को डाउन करता है लेकिन मस्तखिल तोर पर आपको रोज़ाना पांच लेस्ट सुबा पांच लेस्ट शाम चवाके खाने एक नमच नימ़ाले में पांच नमच जब भी खाना खहें लेस्ट खाना काना शुरू करें जो दो अभी लेते रही हैं आप देखेंगे कि एक दो महीने बाद आपका ब्लुड पिशर ज़रूत के मताबिक आने लगा तो आपकी ऐलोपैतिक दवा चुट जाएगे और ये काफी दिन तक चलाते रही है आपका ठीक होना मुम्किन है तन्वीर बेगम खासेबाद से उनसे भी बात करते हैं क्योंकि वक्त कम है कॉलर्स बहुत जादा है जी बताए तन्वीर आपको क्या दिक्कत है तन्वीर बात ही हमारे भाई साउडी में रहते हैं कि दवा की दुकान नहीं जड़ी बूतिकी और अरगी में स्याह गोंत को क्या करते हैं ये मालूम करना है और हमारी दवा चल लएए पहले हमारे पेर में दरत थे हमारी उमर है चप पंच साल 41 का सी हमारे पेर में दरत थी 11 साल 1500 का फी या 3 वी जवका तूं में आख आथ 9 महीने के बहुत जाद ही ज़ा दरत हुई तो अब हम दवा खा रहे हैं, चार महीं ने हो गया है, चार दिबा, पांचवा दिबा चल ला है तो अब हमको दवा छोड़ने में डर लग रही हैं, भी जिस्टे दर नसुत हुआ है यह आपको मुकमल फाइदा हो गया या कुछ रह गया है? नहीं, मुकमल फाइदा नहीं, वाज जैसे कि खड़े होते हैं देश सब्सक्राइब कोई काम कर लिया, तो बिल्कुल एक पैर ही बेकार हो जाता है, घुटने में तो हमें तो थोड़ी सी हलकी सी दरद होती, अराम करते हैं तो बिल्कुल ठीक रहते हैं, अगर काम कर लिया, खड़े हो गएं या चलने लगें, तो एक पैर में दरद सुर्व हो जाती है, तो ये दवा हम कर तक खाएं, चार जिब्बा हो गया, पांचमा सुर्व हो गया है, अच्छा वजन आपका ज्यादा है क्या, नहीं नहीं वजन तो ठीक है, इसमें ज्यादे नहीं है, बहुत म अच्छा देखिए, ये दवा भी आपको और खानी है, क्योंकि जो आपने कहा ना, वही मामला है, कि मैं इसी शो में शायद कहरा था कि कुछ लोगों को बहुत जल्दी फायदा हो जाता है, आपको दो-चार दिन में फायदा हो गया और आपने वो छोड़ दी, पिर उसका अच्छा आपको कुछ उठाना पड़ाएगा, अच्छा वजन उठाने की मत उठाया करिये वजन, वेस्टन ट्वालेट का इस्तमाल करें, बहुत मेहनत ना करें, ये लाजिम है, और आप जो खुवातिन रुपट्टा ओड़ती है, मल-मल का पता नहीं, आजकल ओड़ते ह वह सफ्ट होता है, उसको ऐसे लपेट देते हैं, ऐसे लपेट के, और आप सीधे लेट के उस जगा पर जहां पर आपके कमर में दार दे, वहां पर रखके और सीधे लेट जाया करिए, ये अमल आप शुरू करें, अच्छा आपका सवाल के गौन सिया को अर्बी में क्या क बिल को काला होता है, और इतना काला होता है कि उसकी लकड़ी की बांसरी बनती थी कभी, तो उसे आपनूस कहते हैं, इसे आपनूस का भी गौन कहते हैं, तो बड़ी मुश्किल से मिलता है, हमने तो बड़ा इंतजाम किया है, इसके बागात लगाए हुए, तो वो सच कर ल आधी ग्राम है या उससे भी कम, एक खुराक बस इतनी सी है, महिंगा तो बहुत आता है, जकिन अगर असली है तो कोई महिंगा नहीं क्योंकि वो जेर सो दो सो ग्राम आपका पूरा इलाज है, क्योंकि आधा ग्राम खाना है आपको, तो उस हिसाब से तो 20-30 रुपे रोजान आपका तीन महीने से भी ज्यादा चलता, तीन महीने में बेशतर लोग ठीक हो जाते हैं, तो आप समझ लीजे और इंशालला आपको फाइदा मुम्किन नियाज उदीन भी हमारे साथ हैं पूरे से, जी नियाज उदीन ची बताए, आपको क्या तकलीफ, क्या दिक्कत अभी आपको पूरे से, जी वालेसिलम, इसनाप साम आपको भी, वालेसिलम पीजे पिते हैं, उनको तुछा था थाराइड भी था और बीपी भी है जाता और क्यलिस्टोल का भी प्रॉबम है, उनकी एज है 48 यह और अगरे प्रेसिटिवोर केजी, जी तो थाइराइड तो मैंने चेकप करा है थाइराइड हुआ था लेकिन अभी जो थाइराइड की स्टेम नहीं है उससे तोड़ा था था थाइराइड कम हुआ है बट फैरों में इतना ज्यादा सब पेन हो जाता है कभी-कभी और फैर पूरे जंजराथ जो गुटने वगर पूरा झन्जराइड होता उसमें ऐसे वाइब्रेशन टाइप ओने लगता है ठीक ठीक चुझा थीक एक नस्खा बताताहूं आपको है को उन्से कहिए के बहूत बजन ना अठाय करें बहूत महनत ना करें हूं बैस्टन टैल्ट करें चाहिता करें और आसानी से ठीक हो सकते हैं देखिए 300 ग्राम धनिया लीजे और उसको पाउडर बना लीजे और ये धनिया एक चम्मच लीजे और गौन सिया 100 ग्राम लीजे इसको पाउडर बनाईए और इसमें एक चुटकी में जितना गौन से आता है इधनी में मिलाईए और सुबह निहार मों खुला दिया करिए वो जो थाइराइट की गोली खा रहे हैं उसके साथ में और एक यही खुराक इनको शाम को भी देनी है मुझे अमीद प्राम जख़ाग में मिलाईए तरह में प्राम भी खाई उसके साथ जाल प्राम प्राम रह रजा है झाता है कि गाहरता है उसकुटकी में वक प्राम और एक जहीं प्राम छोंख़ां थाज़ें